नमस्कार दोस्तों, भारत में दो लोगों की सबसे ज़्यादा पूजा होती है। एक तो एक्टर है और दूसरा है क्रिकेटर। इन दोनों ही व्यवसाय में अथाह पैसा है। फ़िल्में और क्रिकेट एक दूसरे से जुड़े हुए भी हैं, क्योंकि क्रिकेटर जो है आए दिन कोई ना कोई एड फ़िल्म शूट करते रहते हैं, यानी उनका नाता जो है डायरेक्ट या इनडायरेक्ट जो है एक्टिंग से भी है। यहाँ फ़िल्में फ्लॉप हो जाए तो लोगों को ज़्यादा दुख नहीं होता, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि हर फ़िल्म हिट हो। लेकिन जब Indian Cricket Team कोई मैच हार जाती है तो दिल से बुरा लगता है। और यह किसी एक भारतीय की बात नहीं है, ज़्यादातर लोगों को बुरा लगता है कि टीम हार गई है, क्योंकि यहाँ पे क्रिकेट जो है एक पूजा है, क्रिकेट को लोग पूजते हैं, ये इतना बड़ा खेल है हमारे देश में। भारतीय टीम अब जो है वर्ल्ड कप से लगभग पूरी तरह से बाहर हो चुकी है। हालाँकि टीम के तीन मैच बचे हैं, लेकिन उनकी अब जो है कोई अहमियत नहीं है। लेकिन सवाल आता है कि वो भारतीय टीम जो कुछ समय पहले आईपीएल से पहले इंग्लैंड में सीरीज जीती थी, उससे थोड़ा और पहले जाए तो ऑस्ट्रेलिया में सीरीज जीती थी और आईपीएल में भी जो है सभी प्लेयर्स ने अच्छा काम किया था, यानी अच्छा खेल रहे थे। फिर वर्ल्ड कप में ऐसा क्या हुआ कि लगातार दो मैच हार गए, वो भी इतने बड़े अंतर से। टीम की हार के कई कारण हैं, लेकिन सबसे बड़ा कारण जो यहाँ पर नज़र आता है वो ये है कि टीम का सिलेक्शन। टीम सिलेक्शन इतना घटिया था कि टीम की हार मैच के शुरू होने से पहले ही डिसाइड हो चुकी थी। टीम में ऐसे खिलाड़ियों को जगह दी गई जो आउट ऑफ फॉर्म थे और जो कप्तान कोहली और धोनी के खासम खास थे। हार्दिक पंड्या, ये हार्दिक पंड्या वही है जो धोनी का सबसे ज़्यादा खास है। यही कारण था कि दोनों मैच में जो है हार्दिक को मौका दिया गया, जबकि कायदे से अगर हार्दिक के पिछले एक डेढ़ साल का रिकॉर्ड देखा जाए तो हार्दिक जो है पूरी तरह से आउट ऑफ फॉर्म प्लेयर है और उसकी जो फिटनेस है वो पूरी तरह से ख़राब है। उसके हर मैच में कंधे में दर्द होता है, हर मैच में उसकी मांसपेशियां खिंच जाती है, यानी वो बंदा पूरी तरह से फिट नहीं है। इसी तरह विराट कोहली ने पाकिस्तान के खिलाफ ईशान किशन और शार्दुल ठाकुर को जो है टीम से बाहर रखा, जबकि ये दोनों प्लेयर का अगर रिकॉर्ड देखा जाए तो दोनों प्लेयर जो है इस समय काफ़ी अच्छी फॉर्म में है। दूसरे मैच में ईशान किशन को मौका तो मिला, लेकिन रोहित शर्मा की पोजीशन से छेड़छाड़ कर दी, जिससे जो रोहित शर्मा की बैटिंग है वो पूरी तरह से निकलकर सामने नहीं आ पाई। भारतीय क्रिकेट टीम आज के समय में देश के लिए नहीं खेलती, ये सिर्फ पैसों का खेल बन चुका है। ये लोग आईपीएल खेल के इतना थक चुके हैं, या पिछले छः महीने का रिकॉर्ड देखा जाए तो इन लोगों ने इतने मैच खेले हैं कि इनसे आज के समय में ना बैटिंग हो रही है ना बॉलिंग हो रही है, और फील्डिंग की तो बात ही छोड़ दो। मैदान में दौड़ते हुए ऐसे लग रहे थे जैसे ये लोग कितना ज़्यादा थके हुए हैं, बॉलर्स को फेस नहीं कर पा रहे थे, थकान इनके चेहरे से झलक रही थी। विराट कोहली एक अच्छा बैट्समैन हो सकता है, लेकिन एक कप्तान के रूप में वह एकदम घटिया है।
टीम में टैलेंट की कोई कमी नहीं है। टीम में जो टैलेंट है वो कोट कोट कर भरा हुआ है, एक से एक धुरंधर खिलाड़ी भरे हुए हैं। टीम में कमी है एक अच्छे लीडर की, एक ऐसा लीडर जो सिलेक्शन करते समय, टीम का सिलेक्शन करते समय दोस्ती के नाते ना करे बल्कि फॉर्म को देखते हुए करे। इन लोगों को करोड़ों रुपए मैच खेलने के मिलते हैं, इसलिए ये इसे जो है सिर्फ एक खेल की तरह लेते हैं, जबकि दिखाते ऐसे हैं कि ये देश के लिए खेल रहे हैं, देश के लिए कितना बड़ा मेडल जीत रहे हैं। देश के लिए खेलते तो आईपीएल और पैसों को जो है इतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता। ये लोग सबसे ज़्यादा महत्व देते हैं आईपीएल को, जबकि इन लोगों को महत्व देना चाहिए इंटरनेशनल क्रिकेट को।